राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर राहुल गांधी के बयान पर एक बार फिर विवाद खड़ा हो गया है। कांग्रेस नेता राहुल गांधी अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा समारोह को नाच गाना बताकर विवादों में घिर गए हैं। बयान पर अयोध्या के संतों ने तीखी प्रतिक्रिया जताई तो विहिप ने भी नाराज़गी जताते हुए कहा है कि इसके लिए देश की जनता राहुल को कभी माफ़ नहीं करेगी। भाजपा प्रवक्ता डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी ने राहुल के बयान को राम मंदिर का अपमान करार दिया। राहुल गांधी ने बीते गुरुवार को हरियाणा के असंध और बरवाला में चुनावी रैलियों के दौरान अयोध्या में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर टिप्पणी की थी। राहुल गांधी ने कहा, अयोध्या में हारे क्यों? आपने राम मंदिर खोला। सबसे पहले राष्ट्रपति को कहा कि आप आदिवासी हो, आप अंदर नहीं जा सकती, आपको अलाउ नहीं है। उसके बाद अमिताभ बच्चन, अडानी अंबानी को बुला लिया, किसी एक मजदूर को आने नहीं दिया। आपने बढ़ई को देखा, किसान को देखा, मजदूर को देखा, कोई नहीं था। वहाँ नाच गाना चल रहा था, प्रेस वाले हाय हाय कर रहे थे, पूरा हिंदुस्तान डांस कर रहा है, यही रियलिटी है आपकी। राहुल ने कहा, इसीलिए अवधेश प्रसाद इंडी गठबंधन के प्रत्याशी ने इनको यानी कि भाजपा को पटका, पूरा हिंदुस्तान देख रहा है। राहुल के बयान पर नाराज़गी जताते हुए अयोध्या के साधु संतों ने कहा कि उनकी बुद्धि खराब हो गई है। आचार्य पीठ दशरथ महल बड़ा स्थान के महंत देवेंद्र प्रसादाचार्य ने कहा, राहुल को बोलने से पहले विषय की गंभीरता को सोचना चाहिए। राम मंदिर अयोध्या ही नहीं, देश की आस्था से जुड़ा है और यहाँ राजा से लेकर रंक तक आते हैं। ऐसे में इस टिप्पणी को कहीं से भी न्याय संगत नहीं कहा जा सकता। बीजेपी सांसद संबित पात्रा ने एक्स पर लिखा, सनातन विरोधी विचारों के संस्कार में पला बड़ा है। एक मंद बुद्धि बालक 500 वर्षों के लंबे संघर्ष के बाद बने राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को नाच गाने का कार्यक्रम बता रहा। यह कोटि कोटि हिंदुओं की आस्था का न सिर्फ़ अपमान है, अपितु यह राम मंदिर के प्रति राहुल गांधी के नफरत का प्रमाण भी है। कांग्रेस पार्टी के अनेकों नाकाम प्रयासों के बाद भी बने नव्य, भव्य और दिव्य श्री राम मंदिर के प्रति उनके इस नफरत का जवाब देश की जनता अवश्य देगी। राहुल गांधी कोटि कोटि सनातनियों के आराध्य देव प्रभु श्री राम के मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा का कार्यक्रम कोई नाच गाना का कार्यक्रम नहीं था। वह विश्वास को विद्यमान से जोड़ने का, नर को नारायण से जोड़ने का, लोक को आस्था से जोड़ने का, वर्तमान को अतीत से जोड़ने का और सब को संस्कार से जोड़ने का अद्भुत और अनमोल पल था, जिसे हिंदू जनमानस चिरकाल तक अपने पुण्य स्मृतियों में संजो कर रखेगा। राम मंदिर के मुख्य पुजारी सत्येंद्र दास ने कहा कि कांग्रेस सरकार राम के अस्तित्व को नकारती रही और ऐसे में उनके नेता तो ऐसे बोलेंगे ही, जाकी रही भावना जैसी प्रभु मूर्त देखी तीन तैसी। विहिप के संयुक्त महामंत्री डॉक्टर सुरेंद्र जैन ने राहुल को झूठे का सरदार बताते हुए कहा कि वह देश, समाज व संस्कृति को बदनाम करने का कोई मौका नहीं छोड़ते। इस पूरी रिपोर्ट को लेकर के आपकी क्या कुछ राय है, कमेंट बॉक्स में बताएँ। तब तक के लिए देखते रहिए live tv news.